अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक इंस्टेंट और बेहद टेस्टी डेजर्ट की recipe जो कि बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। इसका नाम है Arabian Pudding। आपने अक्सर इसे रेस्टोरेंट वगैरह में खाया होगा, तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है डेढ़ कप fresh cream, उसमें दो से ढाई table spoon condensed milk add कर लेंगे। आपको जितना मीठा पसंद होगा आप उसके अकॉर्डिंग condensed milk ऐड करिएगा। आपको सिंपली इसे मिक्स करके फ्रिज में आधे घंटे के लिए ठंडा होने रख देना है ताकि ये थोड़ा सेट हो जाए। अब जब तक क्रीम हमारी सेट हो रही है, यहाँ कुछ प्रिपरेशन कर लेते हैं। यहाँ मैंने चौदह ब्रेड की स्लाइस ली है, उसके किनारे कट कर दिए थे। अब मैंने सात कंटेनर लिया है। मैं अपनी पुडिंग जो है इसी कंटेनर में सेट करने वाली हूँ। आप चाहें तो कोई स्क्वायर शेप की डिश में इसे बना सकते हैं। मैंने हर कंटेनर में दो दो ब्रेड की स्लाइस एडजस्ट कर दी थी। यहाँ मैंने ट्वेल्व फिफ्टी एम एल दूध लिया है, यानी एक लीटर और एक कप दूध लिया है। उसमें एक से दो table spoon condensed milk add कर लेंगे और सिंपली हमें इसमें एक उबाल आने देना है। दो पैकेट कैरमल पुडिंग के लिए है, इसका हमें कैरमल वाला पार्ट डिस्कार्ड कर देना है और दूध में जब एक उबाल आ जाए तो कैरमल पुडिंग की दोनों पैकेट ऐड कर देंगे और इसे हमें बस दो मिनट के लिए पकाना है। उसके बाद हमने जो कंटेनर में ब्रेड रखा था उसमें दूध वाला मिक्सचर डाल देंगे। आपको दूध उतना ही डालना है कि ब्रेड जो है हमारा थोड़ा भीग जाए, यानी थोड़ा सा सॉगी हो जाए ब्रेड। आधे घंटे का रेस्ट दे देंगे हम ब्रेड को। हम ब्रेड को आधे घंटे का रेस्ट इसलिए दे रहे हैं क्योंकि caramel pudding जो है वो जैसे जैसे ठंडी होती जाती है वो थोड़ी थोड़ी थिक होते जाती है, तो आधे घंटे में caramel pudding जो है वो हमारी आराम से सेट हो जाएगी। ब्रेड को रेस्ट देने के बाद हमने जो फ्रिज में क्रीम रखी थी उसे हम थोड़ा-थोड़ा करके इस पे पोर कर देंगे। हमें क्रीम की जो है एक पतली सी लेयर लगानी है। थोड़ा बादाम गार्निश कर देंगे ऊपर से और आप चाहे तो केसर थोड़ा सा गार्निश कर सकते हैं। कंटेनर की लिड लगाकर हमें इसे मिनिमम दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने रख देना है। तीन घंटे बाद मेरी पुडिंग जो है एकदम सेट हो गई थी। आप चाहें तो इसे ऐसे ही डायरेक्ट सर्व कर सकते हैं कंटेनर के साथ, पर मैं जो है इसे डिश में निकाल रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है ये और मेहनत तो बिल्कुल ना के बराबर ही समझो इसे बनाने के लिए। आप भी ज़रूर ट्राई करें इसे, इंशाल्लाह सभी को पसंद आएगी ये। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट करें और जितना हो सके शेयर करें। Thanks for watching.